दोस्तों आज अगर कोई ऐसा सीरियल है जो बहुत ही कम समय में दर्शकों के दिल में बस चुका है तो वो सीरियल स्टार प्लस पर प्रसारित हो रहा सीरियल अनुपमाही है जो देखते ही देखते सभी पुराने शोस को टी आरपी में पचाड़ कर अवल नमबर पर आ चुका और इनी कलाकारों में एक नाम सुधानशू पांडे का भी शामिल है जो शो में अनुपमा के पती वनराज शाह का करदार अदा करते हैं जो कि एक निगेटिव करदार होने की बावजूद दर्शकों का पसंदिदा करदार बना हुआ है लेकिन दोस्तों सीरियल में वनराज शाह का करदार परदे पर उतारने वाले अभिनेता सुधानशू पांडे के बारे में तो आप सब जानते हैं पर क्या आप इनकी रियल लाइफ फैमिली के बारे में जानते हैं कि इनके परिवार में कौन-कौन हैं वो क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं इसलिए आज की हमार साथ इस वीडियो के अंतक साथ ही दमदार अभिनेता के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें टीवी इंडॉस्ट्री के मशूर अभिनेता सुधान शुपांडे का जन 22 अगस्त 1974 को लखनव के ब्रहमण परिवार में हुआ था और इसी के चलते इनकी सारी पढ़ाई भी यहीं से पूरी हुई इसी के साथ बात करें इनकी रियल लाइफ फैमिली के बारे में तो बता दें कि इनकी इस फैमिली में कुल मिला कर चार मेंबर्स हैं जिनमें इनके माता पिता, इनके भाई और ये खुच शामिल है सबसे पहले बात करते हैं इनके पिता के बारे में जिनका नाम हरीश चंदर पांडे है जो कि पेशे से एक आर्मी ओफिसर थे जो आज रिटाइड होकर अपनी परिवार के बीच खुशाल जिंदगी बिता रहे हैं वहीं पिता के बाद बात करें इनकी माता मिसिस पांडे के बारे में तो बता दे कि इनकी मदर पेशे से एक ग्रहनी थी जिनकी लाइम लाइट से दूर रहने की वचह से बहुत ही कम तस्वीरे उपलब्ध हैं माता पिता के बाद बात करते हैं अब इनके भाई के बारे में जिनका नाम प्यूश पांडे है बता दें कि इनके भाई प्यूश पांडे उम्र में इनसे बड़े हैं और वर्तमान में पेशे से एक एंट्रेप्रनियोर हैं साथ ही साथ ये इंस्ट्राग्राम पर काफी जादा एक्टिव भी हैं, जो अक्सर अपनी पॉलेटरी के शौक को इंस्ट्राग्राम पर पूरा करते नजर आते हैं. बता दें कि इन दोनों भाईयों के बीच काफी जादा प्यार है, जिनका प्यार अक्सर इनकी तस्वीरों में साफ जाहिर होता है. चलिए अब बात करते हैं इनकी पत्नी के बारे में, जिनका नाम मोना पांडे है, जिनसे इन्होंने साल 1996 में में शादी करके घर बसाया था. तो बता दें कि इनकी वाइफ मोना पांडे पेशे से एक मौडलिंग एजनसी में काम कर चुकी हैं, और इसी मौडलिंग एजनसी में काम करने के दारान इनकी मुलाकात सुधानशु पांडे से हुई थी, जहां पहली मुलाकात में ही सुधानशु पांडे ने इन्हें अपना दिल दे कर अपना हम सफर चुन लिया था जिसके बाद कुछी समय के अंदर इन दोनों ने शादी कर ली जहां इन दोनों की शादी को आज 24 साल से जादा का समय हो चुका है पर इन 24 सालों में आज भी इन दोनों का प्यार पहले की तरह ही बरकरार है बता दें कि इनकी इस शादी से दोनों को आज दो बेटे भी हैं जिन में निर्वान पांडे और विवान पांडे के नाम शामिल है जो दिखने में काफी जादा क्यूट है और अभी काफी छोटे होने के कारण वर्तमान में अपनी पढ़ाई में बिजी है तो दोस्तों आपको सुधान शुपांडे का ये परिवार कैसा लगा? हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले